How to fix Windows 11 driver state failure problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Windows 11 के अंदर पे driver state failure problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इसके रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी ऐसा इशू हो जाते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कैसे सॉल्व किया जा सकता है। अगर आपका ड्राइवर स्टेट फेलियर का इशू है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर ये प्रॉब्लम आ जाते हैं तो आपको काफ़ी सारे एरर्स, काफ़ी सारे दिक्कतें, काफ़ी सारे इश्यूज फेस करने को मिलेगा आपके विंडोज़ के अंदर पे। ठीक है, चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले चीज़ आपको करना क्या है दोस्तों, जाइए अपने विंडो के सेटिंग पर। ठीक है, विंडो के सेटिंग पर जाइए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा विंडोज़ अपडेट। सो इफ़ यहाँ पे you are up to date लिखा हुआ नहीं है तो एक बार चेक फॉर अपडेट में क्लिक जरूर करके देखिए। ठीक है, अगर अपडेट अवेलेबल होगा तो अपडेट कीजिए अपने विंडो 11 को। ठीक है, मेक श्योर कि आप अपडेट करें। अपडेट करने के बाद में दोस्तों आप यहाँ पर अपडेट करने का प्रोसेस काफ़ी आसान है, बस आपको अपडेट करके रिस्टार्ट कर देना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपडेट करना पड़ेगा आपके ड्राइवर्स को। ठीक है, उसके लिए दोस्तों आपको जाना पड़ेगा डिवाइस मैनेजर पे। डिवाइस मैनेजर को कैसे ओपन करना है मैं आपको उसका तरीका भी बता देता हूँ। यहाँ स्टार्ट मेन्यू पे राइट क्लिक करके आप यहाँ पे जाइए डिवाइस मैनेजर, या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं। ठीक है, सर्च कीजिए डिवाइस मैनेजर तो भी आपको मिलेगा। सो आपको यहाँ पे आ जाना है। डिवाइस मैनेजर पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, हम इसको सर्च कर लेते हैं कौन सा ऑप्शन रहेगा। डिस्क एंड ओके, डिस्प्ले एडेप्टर्स करके यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसको आपको अपडेट करना होगा। ठीक है, इसको अपडेट करना होगा। और किसी किसी का दोस्तों यहाँ पे बायोमेट्रिक डिवाइस भी रहते हैं। ठीक है, अगर आपके पीसी में बायोमेट्रिक डिवाइस का ऑप्शन है तो उसको अपडेट कीजिए और डिस्प्ले एडेप्टर्स को अपडेट कीजिए, तो दोनों को अपडेट करना चाहिए। ठीक है, अपडेट करने के बाद में दोस्तों आपको चेक करके देखना होगा कि प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर सॉल्व होते हैं प्रॉब्लम ठीक है, अगर नहीं होते हैं तो आपको प्रॉपर्टीज़ पर जाके यहाँ पे ड्राइवर के ऑप्शन पे जाना है, रोल बैक ड्राइवर कर देना है, ठीक है। रोल बैक ड्राइवर आपको डिस्प्ले एडेप्टर कर भी करना पड़ेगा, और मैंने जो एक आपको बताया था बायोमेट्रिक, ठीक है, बायोमेट्रिक डिवाइसेस करके एक ऑप्शन रहते हैं, उसको भी रोल बैक ड्राइवर करना पड़ेगा, ठीक है। तब जाके आप दोस्तों पीसी को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिए और फिर चेक करके देखिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। सो अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर उसके बाद भी दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है आपको तो फिर दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट सॉल्यूशन करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको सिंपली बैक करके जाना है, ठीक है। ओके, इसको क्लोज करना पड़ेगा। Now you have to go setting, setting को ओपन कीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों आप विंडो एंड सिक्योरिटी पर जाइए या फिर विंडो अपडेट, ठीक है। उसके बाद में आपको मिलेगा एडवांस ऑप्शंस, तो एडवांस ऑप्शन पे आ जाइए। एडवांस ऑप्शन पे आपको मिलेगा ऑप्शनल अपडेट्स, ठीक है, एड अपडेट्स अवेलेबल है। सो यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। सो ड्राइवर अपडेट्स 8 है तो उसमें क्लिक कीजिएगा। उसमें क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शंस मिलेगा। उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है, आपको क्या करना है, डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर देना है, ठीक है। तो सारे के सारे अपडेट कर दीजिए, जो जो यहाँ पे अपडेट शो करे वो अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद आपका ड्राइवर सही से काम करेगा और उसके बाद में सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम, ठीक है। सो इस तरीके से आप यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों इससे सॉल्व हो जाना चाहिए प्रॉब्लम। अगर सॉल्व हो जाते हैं ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो एक बार पीसी को रिस्टार्ट करके देखिए, या फिर दोस्तों आप अपना जो स्टार्टअप है उसको फास्ट स्टार्टअप को ऑन करके भी देख सकते हैं, ठीक है। फास्ट स्टार्टअप ऑन करने के लिए दोस्तों आप जाइए कंट्रोल पैनल पे। उसके बाद में दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है सिस्टम एंड सिक्योरिटी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों पावर ऑप्शंस, पावर ऑप्शंस पे जाने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। सो आपको कहाँ पे क्लिक करना है, Choose what the power button do and यहाँ पे क्लिक करना है change setting that are currently unavailable. उसके बाद में आपका जो सेटिंग है, ठीक है, जो सेटिंग है आपको इसे अनटिक कर देना है, ठीक है, यानी कि आपको इसे बंद करना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों ये ये करने से आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो लॉक का ऑप्शन छोड़ के आपको ये तीन ऑफ कर देना है। उसके बाद सेव चेंजेस पे क्लिक करके चेंजेस को सेव कर दीजिए। उसके बाद में दोस्तों आप चेक करके देखिएगा सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। अगर सॉल्व हो जाते हैं ठीक है, अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको आखिरी सॉल्यूशन बता देता हूँ। उसके लिए विंडो टर्मिनल ओपन करना होगा, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पे एस एफ सी स्कैन जो है वो रन कर देना पड़ेगा। तो type here S F C S F C space scan now, ठीक है। तो ये टाइप करने के बाद दोस्तों आपको एंटर हिट करना है। एंटर करने के बाद में आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जब आपका S F C scan complete हो जाएगा, उसका काउंटडाउन, ठीक है, एंटर क्लिक करने से आपको काउंटडाउन मिलेगा। तो वो कंप्लीट होने के बाद आपका scan complete and then problem solve, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन आप फॉलो कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों कुछ सॉल्यूशंस जिसको आप फॉलो करते हुए आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.